अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में शेयर करूंगी आप लोगों के साथ formal ड्रेसेस के किस तरह से आप विंटर में अपने खूबसूरत formal ड्रेसेस बना सकते हैं। आज भी जो लेबर वर्क करी है उस पर formal ड्रेसेस स्टिच हो रहे हैं, क्योंकि वेडिंग्स का सीज़न है तो वेडिंग्स के ड्रेसेस आजकल चल रहे हैं। सबसे पहले जो मेरे पास ड्रेस है ये है वेलवेट का। इसमें फुल शर्ट पे जो है वो गोटा वर्क किया हुआ है। गोटा वर्क सारा मशीन के साथ किया है। राउंड नेक है, राउंड नेक के सामने जो कुर्ता पट्टी बनाई है वो गोटा वर्क के साथ है। ये देखिए इस तरह से क्रॉस चेक में गोटे के ऊपर पट्टी बना के, वेलवेट के ऊपर सॉरी पट्टी बना के उसको शर्ट के ऊपर रख के पेस्ट किया हुआ है। और ये राउंड नेक है इसकी, ये सही से नज़र नहीं आ रही, मैं इसको, इसको ना सही से सेट करके दिखाती हूँ। ये देखें जी, ये राउंड नेक है। सामने इसके जो है वो कुर्ता पट्टी है जिसके ऊपर जो है वो क्रॉस में लेसेस लगाई हुई हैं। क्रॉस में लेसेस जिस पट्टी पर बनाई है ये वेलवेट की पट्टी है। और शर्ट की दोनों साइड्स में जो है वो चौड़ी पट्टी बनाई है, तकरीबन ये ढाई इंच की है। ये साइड वाली जो पट्टी है ये देखें, ये ढाई इंच की पट्टी है। और इसके ऊपर इसके लिए जो फैब्रिक यूज़ हुआ है वो है रॉ सिल्क। और दोनों साइड्स में पूरी लेंथ में जो है ये पट्टी आ रही है। ये देखें, अब आपको सही प्रॉपरली जो है ये नज़र आ रही होगी। ये देखें, ये पूरी पट्टी है लेंथ में दोनों साइड्स पे। ये इस साइड पर भी लेंथ में और दूसरी साइड पर भी लेंथ में। सारे जो है ये गोटे के एक्स बनाए हुए हैं। ये गोटा हाथ से नहीं लगा हुआ, ये मशीन से लगाया है सारा का सारा। शर्ट की लेंथों में जो फैब्रिक यूज़ किया है वो यूज़ किया है मेट्रो रॉ सिल्क, क्योंकि इसकी जो है वो वेलवेट इतनी इनफ नहीं थी कि उसको जो है इसके स्लिट्स में भी लगाया जा सके। अंडर आर्म से स्टार्ट हो रही है ना ये पट्टी, फुल कमर के साथ नीचे घूम के स्लिट्स पे आ रही है, तो इतना फैब्रिक नहीं था। तो हमने फ्रंट बैक दामन और बाजू, बाजू में जो फिल भी किया है वो भी सेम फैब्रिक का किया है। तो साइड्स और जो ट्राउज़र का पांचा है उसमें रॉ सिल्क पे बनाया है। ये देखें, ये जी पट्टी है दामन की। दामन की पट्टी के ऊपर भी एक्स बनाए हैं वेलवेट से। और साथ में इसके जो है ये देखिए नीचे जो है वो लटकन वाली लेस ऐड की हुई है ताकि थोड़ा जो है ना फॉर्मल टच ज़्यादा आ जाए। नीचे जो हमने इसको पाइपिंग के लिए कलर यूज़ किया है, जो बेस यूज़ की है वो यूज़ की है जामावार की। उसके लिए हमने जो है ऑरेंज रेड जामावार यूज़ किया है। ये देखें, आप स्क्रीनशॉट ले लें दामन का इस तरह से। आप चाहें तो इसको आम जो खद्दर वगैरह के या करंडी के ड्रेसेस हैं उस पर भी वेलवेट पे बना के लगा सकती हैं, अच्छे और खूबसूरत लगेंगे ये वाले एक्स टाइप में जो बना हुआ है। ज़रूरी नहीं आपने एक्स लगाने हैं, आप कोई और कोई भी शेप बना सकती हैं, क्रॉस में लगा सकती हैं आप, इसमें जो है वो वी में लगा सकती हैं, किसी भी तरह से ये अच्छा लगता है। लेंथ में जो हमने ये मेट्रो रॉ सिल्क लगाई है इसके नीचे हमने पेपर बुकरम या फ्यूजन पेपर यूज़ नहीं किया, ये वाला ये देखें। और जो इसके बाजू और दामन है उसमें हमने जो है वो पेपर बुकरम को यूज़ किया है। अब आपको दिखाऊंगी बैक साइड। ये इसकी बैक साइड है वेलवेट का, इसका प्रिंट भी बहुत खूबसूरत था इस ड्रेस का। बैक साइड पे हमने इसकी जो नेक रखी है टेसल के साथ रखी है। ये देखिए राउंड है, उसमें नीचे जो है वो सर्कल बना हुआ है जिसके साथ टेसल हैंग किया हुआ है। कि मैं आपको टेसल भी दिखाती हूँ इसका करीब से। ये इसकी नेक है, ये देखें राउंड नेक के साथ अंदर एक सर्कल बनाया हुआ है और साथ में ये जो है वो टेसल हैंग किए हुए हैं। अब आपको दिखाऊंगी इसका बैक दामन। जो बैक साइड है ना इसकी साइड्स के ऊपर हमने जो है वो एक्स नहीं बनाए, इस तरह से जो क्रॉस कह लें या एक्स कह लें आप, इसमें सिर्फ हमने बैक दामन पर ऐड किया है। ये देखिए इस तरह से बैक दामन है और बैक दामन पर सारे ये क्रॉस बनाए हुए हैं गोटे से। आप चाहें तो जिगजैग गोटा भी यूज़ कर सकती हैं, लेकिन जो प्लेन गोटा होता है ना उससे ज़रा अच्छी लुक आती है। और ये नीचे इसके जो है वो पर्ल्स वाली जो है वो लेस अटैच की हुई है। ये इसके स्लीव्स हैं।
अच्छा, जो वेलवेट के ड्रेसेस आते हैं ना, इस तरह से पलच्छी के ड्रेसेस जिनको बोलते हैं, बेसिकली ये पलच्छी का सूट है, तो इनका ना फैब्रिक बहुत कम होता है, पूरा पूरा सा फैब्रिक होता है, तो इसके स्लीव्स नहीं बन रहे थे। हमने इसको किस तरह से एडजस्ट किया, ये सामने तो हमने इस तरह से क्रॉस बनाने ही थे, तो हमने क्या किया, इसके सेंटर में भी इस तरह से क्रॉस फिल कर दिए। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखें, सेंटर में क्रॉस फिल कर दिए, जिसकी वजह से जो उसका शोल्डर है वो आसानी से कवर भी हो गया है और स्टाइल भी बन गया। ये देखें, ये इस तरह से आ गया। ये सारा जो है हमने जो इसके अंदर फिल किया है, ये टू इंच का हमने इसके अंदर फिल किया है और इस तरह से सारे क्रॉस बना के इसमें फिल कर दिए हैं। आगे भी एक्स लगा दिए और साथ में जो है वो लटकन वाली लेस लगा दी है, जिससे लुक भी थोड़ी सी फॉर्मल हो गई है स्लीव्स की। मैं आपको इसको सीधा करके दिखाती हूँ ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। ये देखें, इस तरह से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। अब आपको दिखाऊंगी इसका ट्राउज़र। इसका ट्राउज़र वेलवेट का है। अगर आप कोई लॉन्ग शर्ट या लॉन्ग फ्रॉक बनाना चाहते हैं तो आप इसका जो जैसे पलच्छी के आम सूट मिलते हैं, तो आप जो ट्राउज़र होता है उसकी उसको बैक में कन्वर्ट कर लें और ट्राउज़र इसके साथ जो है वो आप रॉ सिल्क में ले लें, वो भी अच्छे लगते हैं। ट्राउज़र प्योर रॉ सिल्क में ले लें, वो भी अच्छा लगता है। खैर, ये इसका ट्राउज़र है, ट्राउज़र पे नीचे एक्स बने हुए हैं और ये इसको लास्टिक लगी हुई है, जैसे फ्रंट प्लेन बैक लास्टिक है। मोस्टली लोग जो है वो डिफरेंट कलर की बेल्ट लगाते हैं, लेकिन हम लोग वेलवेट ही यूज़ करते हैं बेल्ट के लिए। अब आपको दिखाऊंगी इसका खूबसूरत दुपट्टा। ये जी इसका खूबसूरत पलच्छी का दुपट्टा है। कलर कॉम्बिनेशन ये देखें आपके सामने है, रेड है, साथ गोल्ड है, साथ में ब्लैक है। मैं आपको दिखाती हूँ, यही इसमें ऑरेंज रेड कलर है जिसकी हमने जामावार यूज़ की है। और ये जी इसके दुपट्टे की लुक है। ये सारा अंदर पिंक और ब्लैक पलच्छी का दुपट्टा है जो उसका सेंटर आ रहा है। देन फिर गोल्ड और साथ में जो है वो red orange colour, fresh red orange colour है ये। और ये हमने नीचे इसको पाइपिंग की हुई है। ये देखें, यहाँ जो इसका कॉर्नर है इस पर कोई भी टेसल्स या हैंगिंग्स आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जी ये इसकी नेकलाइन है, ये इसका मैं आपको दिखा रही हूँ ऑल ओवर व्यू कि किस तरह से ये लुक इसकी नज़र आती है। ये देखें, ये इसके स्लीव्स हैं और ये जी इसका दुपट्टा, कलरफुल दुपट्टा इसका, और साथ में इसके ये ट्राउज़र। और ये ब्लैक कलर जो है ना रॉ सिल्क का, ये इतना अच्छा नहीं आ रहा कैमरे में, लेकिन रियल में ये बहुत नाइस है। और ये इसके साथ वेलवेट है। और ये जी मैं आपको दोबारा एक बार दिखाती हूँ इसकी नेक, ये इसकी नेक है। आपने ज़रूर बताना है कि आपको ड्रेस कैसा लगा है ये वाला ना। और ये देखें, ये इसके दामन पे जो पर्ल्स वाली हैंगिंग है ये भी मैंने आपको करीब से दिखा दी है। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारे पास दूसरा ड्रेस है, ये है जी येलो कलर का ऑर्गेन्जा में। ये आर्टिकल आजकल काफ़ी हिट हुआ हुआ है। ये इसका बॉट नेक है, सामने स्लिट है, सामने उसमें हमने छोटे छोटे से बटन्स और पर्ल्स लगाए हुए हैं। ये देखें इस तरह सामने से। और ये इसके ऊपर जो कढ़ाई है ये इसके साथ मोटिव आया था, इसको हमने इसके ऊपर एप्लिक करवाया है। और ये देखें जी, ये इसका दामन है। इसके दामन के नीचे भी क्रिस्टल्स हमने ऐड करने हैं, क्रिस्टल्स ऐड हुए नहीं थे, लेकिन मैंने कहा चले मैं शेयर कर दूँ आप लोगों के साथ। ये इसका दामन है, दामन के नीचे हमने क्रिस्टल्स ऐड करने हैं अभी। और बाकी इसमें जो है वो फ्रेश रेड कलर की जो है वो जामावार, फ्रेश मैरूनिश रेड कह सकते हैं आप इसको, प्योर रेड नहीं है ये, हल्का सा मैरून का शेड आ रहा है। उसकी जो है वो उसमें हमने जामावार जो है उसके नीचे लगाई हुई है फैशन पट्टी में। ये देखें, ये दामन आ गया इसका, मैं आपको दिखाऊंगी इसके स्लिट्स। इसके स्लिट्स में भी जो है वो जस्ट ओनली जमवार लगाई हुई है। ये देखें, ये इसके स्लिट्स हैं, इसके स्लिट्स में भी जमवार लगाई हुई है, ये आपको नीचे से नज़र आ रही होगी। ये देखें, ज़रूरी नहीं है कि आपने ऐसा ही ड्रेस बाय करना है, ये बहुत ज़्यादा रनिंग में आजकल ये वाला ड्रेस। आप सेम ऑर्गेन्जा लेके, बेशक एम्ब्रॉयडरी ना भी हो, प्लेन ऑर्गेन्जा लेके आप नेक के ऊपर कोई भी डिज़ाइनिंग कर सकती हैं। कलर कॉम्बिनेशन अच्छा है इसका, मैरून है और साथ में ये जो जर्दा कलर होता है ना, ये प्योर जर्दा कलर में इसका जो है वो स्टफ़ है। और ये इसकी बैक साइड पे भी इसी तरह से जामवाड़ लगाई हुई है। और अगर आप कलियों वाला फ्रॉक बनाएं इस कलर में तो वो भी ज़्यादा अच्छा लगता है। ये इसके स्लीव्स आ गए, ये स्लीव्स के ऊपर एक मोटिव बना हुआ है इसी तरह मैरूनिश रेड कलर का, और नीचे हमने इसको पाइपिंग की हुई है। स्लीव्स के सामने एक छोटी सी एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है। अगर आप प्लेन फैब्रिक लेके जो है ये डिज़ाइन बनाती हैं ना, तो आप इसके स्लीव्स के ऊपर इस तरह से कोई बंच ऐड कर सकती हैं। गले के ऊपर आप कोई जैसे होता है अनारकली टाइप शेप, इस शेप में आप नेकलाइन बना सकती हैं, बड़ा अच्छा सेट हो जाएगा अगर आप वैसे प्लेन लेके भी एडजस्ट करें। ये जी इसका ट्राउज़र है, प्योर जर्दा कलर में ही ट्राउज़र है इसका। और इसकी जो बेल्ट है वो फ्रंट प्लेन बैक इलास्टिक है। जो इसका पांचा है वो सेवन इंच है। अब मैं आपको दिखाऊंगी इसका दुपट्टा। और इसका जो दुपट्टा है वो कलरफुल पट्टी में है, मतलब एक कलर जर्दा कलर में है और एक कलर जो है वो मैरून कलर में है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए साथ में गोल्डन का टच है। ये देखें जी, ये इसका दुपट्टा है। इस तरह के दुपट्टे आम मार्केट से मिल जाते हैं इजीली। ये देखें ऐसे। और इसमें भी हमने जो इसके पाइपिंग की हुई है वो जमवार की की हुई है, और वो जमवार जो है हमने सेम इसी मैरून कलर में, मैरून और गोल्ड में जमवार है जिसकी हमने पाइपिंग की हुई है। बाकी इसके कॉर्नर्स पे जो है वो आप कुछ भी हैंग कर सकती हैं, जैसे कोई टेसल वगैरह, जैसे गोटे के फ्लावर्स वगैरह, वो अकॉर्डिंग टू फंक्शन होता है, ठीक है। अगर ढोलकी वगैरह के लिए फिर तो ऐसे ही अच्छा है, लेकिन अगर आप मेहंदी के या माइयों के फंक्शन के लिए करें फिर साथ गोटे का टच दे लें तो ज़्यादा अच्छा लगता है। अब आपको दिखाऊंगी मैं इस ड्रेस का ऑल ओवर व्यू कि इसका ऑल ओवर व्यू कैसे है। ये है जी इसका ऑल ओवर व्यू। बॉट नेक है, सामने एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है, ये इसके स्लीव्स हैं इस तरह से, और ये जी इसके दुपट्टे का कलर कॉम्बिनेशन है, और ये इसका ट्राउज़र का पांचा है। I hope आपको आज के डिज़ाइंस बहुत अच्छे लगे हों। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसी के साथ दें इजाज़त, दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।